नमस्कार दोस्तों, अगर आप चैनल पे नए हैं ना तो मैं आपको बता दूं कि किस तरह से ये चैनल आपको हेल्प करने वाला है। लॉन्ग टर्म की बात बाद में कर लेंगे, सिर्फ 2023 की बात करूं तो 2023 में हमने एक सीरीज स्टार्ट की है जिसका नाम हमने मोल भाव रखा है, जहां पे हम बहुत सस्ते सस्ते वैल्यूएशन पे आपको वो स्टॉक्स बताएंगे जो बहुत अच्छी क्वालिटी के हैं और सस्ते भी हैं। ठीक है, तो आप वो सीरीज़ जाके देख सकते हैं। अभी पिछले साल भी हमने स्टार्ट की थी, लेकिन इस साल से हम नई स्टार्ट कर रहे हैं, फ्रेश स्टार्ट कर रहे हैं, जहाँ पर आपको जानने को ये मिलेगा कि किस तरह से आप इन स्टॉक्स को खरीद सकते हैं। उसके बाद mutual fund portfolio review हो गया, डिटेल में म्यूचुअल फंड का एनालिसिस हो गया, तो सब आपको इसी चैनल पे मिल जाएगा। और आपको कुछ ऑप्शंस भी मिलते हैं कि अगर आप अपना mutual fund portfolio review कराना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में उसको ड्रॉप कर सकते हैं, आपका mutual fund portfolio review हो जाएगा। और उसके बाद अगर आप पेड सर्विसेज लेना चाहते हैं तो, तो आपको WhatsApp नंबर स्क्रीन पे दिख रहा होगा, जहां पे जाके आप सर्विस भी अवेल कर सकते हैं। आप mutual fund portfolio, stock portfolio सबके बारे में वहाँ जाके डिस्कस एक बार कर सकते हैं और सब चीज़ें आपको वहीं पता लग जाएंगी। ठीक है ना। और सिर्फ और सिर्फ पेड सर्विस की बात नहीं है, अगर आप फ्री में भी कराना चाहते हैं तो आप कमेंट कर सकते हैं और आपको जानने को मिल जाएगा। और दो चीज़ें और लास्ट में फटाफट ख़त्म करता हूँ, फिर आगे बात स्टार्ट कर सॉरी मेन चीज़ स्टार्ट करेंगे, वीडियो स्टार्ट करेंगे, रिव्यू स्टार्ट करेंगे, ताकि आप देख सकें हमारी क्वालिटी। और उसके बाद अगर मैं बात करूँ, अगर आप स्टॉक्स के बारे में जानना चाहते हैं, आप, आप रील्स में इंटरेस्टेड हैं, शॉर्ट में इंटरेस्टेड हैं, या आपको हमारी एक्सेल शीट चाहिए जहाँ पे हमने प्रीमियम स्टॉक्स की लिस्ट बना रखी है, तो वो आपको instagram पे मिल जाएगी, आप वहाँ जा सकते हैं। और रील्स तो बाकी जो हम instagram पे डालते हैं वो सेम अपने दूसरे चैनल पे भी डालते हैं, वो चैनल का लिंक भी आपको आ, मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, तो वो चैनल आप फॉलो कर सकते हैं। वहाँ पे हम सिर्फ शॉर्ट्स डालते हैं, यहाँ लॉन्ग वीडियो, ठीक है ना। तो अगर आप शॉर्ट्स देखते हैं तो वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और instagram पे जाके शीट डाउनलोड कर लें, ठीक है। तो होपफुली आपको सब समझ आ गया होगा, सिंपल सी चीज़ें हैं और चलते हैं आगे। तो अब हम आ गए हैं यहाँ पे स्क्रीन पे, और अगर मैं स्क्रीन पे देखूँ तो सबसे पहले मिस्टर प्रफुल्ला प्रधान का जो portfolio है, Canara Robeco flexi, Kotak equity, Tata balance, Axis small, Kotak small और टाटा डिजिटल फंड, तो इसमें काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स हैं, काफ़ी फंड्स अच्छे नहीं हैं, काफ़ी कुछ फंड एवरेजेस हैं, तो ओवरऑल एक एवरेज सा portfolio बनता है अगर हम फंड की क्वालिटी की बात करें तो। लेकिन अगर एलोकेशन की बात करें तो बहुत बिलो एवरेज ये फंड बनता है। तो आपको मैं रिकमेंड यही करूँगा कि आप पेड सर्विस ले लें। और मिस्टर विशाल तिवारी का portfolio हम रिव्यू करने वाले हैं यहाँ पर। मेरा portfolio काफ़ी डिवर्सिफाइड है, including S I P, Axis small cap, I C I C Prudential tech, P J M mid cap, quant active and ये चार फंड हैं इनके पास। तो यहाँ पे इन्होंने एक छोटी सी जो गलतियाँ कर रखी हैं उनको सुधारेंगे, इन फंड्स के साथ ही एक अच्छा और फंड बनाएंगे। इनको एक फंड और ऐड करना है, केनरा रोबेको स्मॉल कैप या फिर मोतीलाल ओसवाल का S and P five hundred, ठीक है। 42% लार्ज में, 34% मिड में, 24% स्मॉल में, और 10 साल तक इनको फंड रखने हैं। तो मैं कोशिश हमेशा ये करता हूँ कि फंड को बहुत ज़्यादा चेंज ना किया जाए, इसी फंड में मॉडिफिकेशन करके थोड़ा सा इसको बेटर बना दिया जाए, ठीक है। तो मैंने इनको बोला था कि मैं बताऊँगा, फिर इन्होंने वेट करूँगा भैया, thanks for reply, ठीक है। एंड 5% आपका पैसा जो मैंने portfolio बनाया है उसमें आपका 5% पैसा डेट में चला जाता है, ठीक है। 93% पैसा आपका लगभग इक्विटी में है और हमने जो portfolio बनाया है वो मैं आपको एक बार बता देता हूँ क्या सीन बनता है उसका। यहाँ पे ग्रोथ स्टाइल हमने portfolio बनाया है जो उसका कैपिटलाइजेशन लार्ज है, ठीक है। उसके बाद अगर मैं जाइंट कंपनियों की बात करूँ तो 45-46% के आसपास ही ये लार्ज कैप कंपनियों में, 34% मिड कैप कंपनियों में और लगभग 18% स्मॉल कैप कंपनियों में इसका पैसा जा रहा है। तो अगर मैं ओवरऑल बात करूँ यहाँ पे तो ये भी लगभग सेम ही है, लेकिन जहाँ पे मैंने 5% अगर बढ़ा दिया तो यहाँ मैंने 5% कम कर दिया, बस इतना ही शिफ्ट किया है। मिड कैप में सेम है और बहुत ज़्यादा डिफरेंस मैं नहीं लेके आया, ठीक है। इसके बाद मैंने जो portfolio ऐड किया है, portfolio बनाया है वो ये है, Axis small cap, H D F C index, S N S and P B S E Sensex direct, I C I C product, I C I C Prudential technology direct, P G M India mid cap opportunity direct और क्वांट एक्टिव। तो ये पांच हैं। बारह सौ पचास रुपये आपको एक्सिस और क्वांट में डालने हैं, बाकी साढ़े सात सौ रुपये, साढ़े सात सौ रुपये आपको H D F C and I C I C Prudential technology में डालने हैं, हज़ार रुपये आपको P G M India mid cap में डालने हैं। और इनका रीज़न क्या है वो बताऊंगा, क्या सीन है सारा का सारा, ठीक है। टोटल अगर हम बात करें तो ये परसेंटेज आपको पता लग जाएगी कि करंट वैल्यू, सॉरी आपको परसेंटेज पता लग जाएगी, परसेंटेज ऑफ फंड यानी कि फिफ्टी परसेंट तो इन्हीं से बन रहा है, थर्टी परसेंट इनसे बन रहा है, ट्वेंटी परसेंट ये बन रहा है, ठीक है ना। यहाँ आप फंड के नाम देख सकते हैं, वीडियो रोक के आप स्क्रीनशॉट्स भी ले सकते हैं और अगर सेम फंड्स आपके पास हैं तो इस चीज़ का आप फ़ायदा उठा सकते हैं। आपको फंड की क्वालिटी पता लगी रही है, यहाँ पे मैं बोल रहा हूँ कि ये फंड सब ऑल गुड क्वालिटी है, ठीक है। आ, लेकिन तभी जब आप इनको साथ रखते हैं। अब हम अगले सेक्शन में बात करते हैं कि कहाँ पे हमें किन स्टॉक्स जो हमें इनडायरेक्टली मिल रहे हैं और अगर हम डायरेक्ट इक्विटी का एक portfolio बनाते हैं तो क्या हमें ये स्टॉक्स रखने चाहिए, और कुछ ऐसे स्टॉक्स जो आपके पास इनडायरेक्टली काफ़ी ज़्यादा हैं वो आप अपने portfolio में रख सकते हैं। कंफ्यूज हो गए, कोई बात नहीं, देखते हैं यहाँ पे। देखो टेक्नोलॉजी सेक्टर और फाइनेंशियल सेक्टर दोनों बीस परसेंट से नीचे हैं और ओवरऑल फोर्टी परसेंट आपके portfolio का बना रहे हैं। काफ़ी अच्छी चीज़ है। आ, कम से कम ये नहीं है कि हम एक ही सेक्टर पे डिपेंड हैं। उसके बाद तीन सेक्टर ऐसे हैं जिनमें सात परसेंट से ज़्यादा की होल्डिंग है, कंज्यूमर स्टेपल्स, केमिकल सर्विसेज और हेल्थ केयर आता है छठे नंबर पे, लगभग सेवन परसेंट की इसके पास भी, इनके पास भी होल्डिंग है, तो कोई इतनी दिक्कत वाली बात नहीं है। यहाँ पे वो स्टॉक्स जिनके, जिनकी होल्डिंग आपके पास इनडायरेक्टली काफ़ी ज़्यादा है या फिर काफ़ी ठीक है, तो seven percent Infosys, three point seven six Tata consultancy services, I T C two point nine one, Reliance industry, H D F C bank, I C I C bank, State Bank of India, Ambuja cement, सब में लगभग two percent, two point something है आपके पास, ठीक है। कुछ स्टॉक्स ये वो वाले स्टॉक्स हैं जो आपके पास काफ़ी अच्छे हैं और लेकिन इनडायरेक्टली इनकी होल्डिंग कम है, तो आप अपने डायरेक्ट जो portfolio है उसमें रख सकते हैं इनको। Wipro zero point nine two, Varun beverages zero point five nine, Bajaj finance zero point four two, CRISIL zero point three six और एशियन पेंट्स जीरो पॉइंट थ्री थ्री। तो ये पांच स्टॉक्स हैं जिनकी इनडायरेक्ट होल्डिंग आपके portfolio में कम है, तो आप इनको डायरेक्ट भी बाय कर सकते हैं। इनकी होल्डिंग आप बढ़ा सकते हैं डायरेक्ट बाय करके, ठीक है। होपफुली आपको वीडियो में सब समझ आ गया होगा, अच्छी लगी होगी वीडियो। लेकिन फिर भी एक बहुत बड़ा डिस्क्लेमर, एक बहुत बड़ी चीज़ जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ, शायद हर वीडियो में नहीं बोल पाता, लेकिन एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि जो ये मैं चेंजेस कर रहा हूँ ये मेरे अकॉर्डिंग मुझे ठीक लग रहे हैं, ठीक है। मैं बस आपके portfolio को उठा के थोड़े से चेंजेस करके आ, बता देता हूँ कि हाँ ये मुझे ठीक लग रहा है। उसके बाद चेंज करना या ना करना वो आपके हाथ में है, आपको कितना उसमें चेंजेस करना ठीक लग रहा है या नहीं करना तो वो आपके हाथ में है, ठीक है। आपको अपने रीजंस पता होने चाहिए कि आप क्यों किसी चीज़ को बाय कर रहे हो, क्यों किसी चीज़ को सेल कर रहे हो। और अगर आप इस मेरी बात से एग्री करते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में।